भाई और बहनों, SVAMITVA Yojana के जो लाभ आज दिख रहे हैं वो देश के एक बहुत बड़े अभियान का हिस्सा है। ये अभियान है गांव को, गरीब को Aatmanirbhar, आर्थिक रूप से और मजबूत बनाने का। और अभी हमने सुना पवन जी को, तीन महीने में कितनी बड़ी ताकत आ गई। खुद का ही तो घर था, कागज का अभाव था, कागज आ गया, जिंदगी बदल गई। हमारे गांव के लोगों में भरपूर सामर्थ्य होने के बावजूद उन्हें दिक्कत आती रही है शुरुआती समाधान की, एक तरह के लॉन्चिंग पैड की। घर बनवाना होता था तो होम लोन की दिक्कत, व्यापार शुरू करना होता था तो पूंजी की दिक्कत, खेती को बढ़ाने का कोई आइडिया हो, ट्रैक्टर खरीदना हो, कुछ औजार खरीदने हो, कोई नई खेती करने का विचार हो, तो उसमें भी शुरुआत करने के लिए पैसे की परेशानी। प्रॉपर्टी के पेपर ना होने की वजह से बैंकों से उन्हें आसानी से लोन भी नहीं मिलता। मजबूरी में भारत के गांव के लोग बैंकिंग व्यवस्था से बाहर के लोगों से ही कर्ज लेने के लिए मजबूर हो गए। बैंकिंग व्यवस्था से ही वो बाहर हो गए। मैंने वो तकलीफ देखी है जब छोटे-छोटे काम के लिए किसी गरीब को किसी तीसरे के सामने हाथ फैलाना पड़ता था। बढ़ता हुआ सूद उनके जीवन की सबसे बड़ी चिंता बन जाता था। मुश्किल ये कि उनके पास किसी तीसरे से कर्ज मांगने के अलावा कोई विकल्प ही नहीं था। वो जितना लूटना चाहे लूट सकता था, क्योंकि मजबूरी थी। मैं देश के गरीबों को, गांव के गरीबों को, गांव के नौजवानों को इस दुष्चक्र से भी बाहर निकालना चाहता। SVAMITVA Yojana इसका बहुत अहम आधार है। प्रॉपर्टी कार्ड बनने के बाद अब गांव के लोगों को बैंकों से आसानी कर्ज मिलने वाला है।